छात्र आज भूगोल के क्लास टेंथ के चैप्टर थ्री को हम लोग देखेंगे, जो कि है जल संसाधन। देखिए छात्रों, हमने पहले भी जाना है संसाधन क्या है। संसाधन वो है जो मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, जो मानव की ज़रूरतों की पूर्ति करते हैं। ऐसे सभी चीज़ जो मानव के लिए उपयोगी हैं, ज़रूरी हैं, जिनका उपयोग मानव अपने जीवन को यापन करने और जीवन को सुलभ बनाने के लिए करता है, वो सारी चीज़ें संसाधन हैं, है ना। तो आइए उसके अंतर्गत हम देखते हैं जल संसाधन क्या है। कहानी एक जो आपका चैप्टर है, पार्ट है, उसको एक छोटी सी कहानी से शुरू करते हैं। तो एक लड़का है, वो बोल रहा है, चिंटू, पिंकी, क्या तुमने टीवी पर असम में आई बाढ़ पर दिल दहलाने वाली रिपोर्ट देखी है? हे भगवान, उसमें क्या प्रलय मचाई है। रातों में जो कुछ आया, रास्ते में जो कुछ आया, बर्बाद कर दिया और बहा ले गई। तो आपने अक्सर हाँ टीवी पे देखा होगा, न्यूज़ आती है बाढ़ को लेकर, है ना। जो आपके बंगाल में है वो दामोदर, फिर बिहार में कोसी, ये सबको लेके काफ़ी आसाम तरफ आपकी ये ब्रह्मपुत्र, ये सब काफ़ी बाढ़ लाती है। तो ऐसे आपने रिपोर्ट काफ़ी टीवी में देखी होंगी। तो इसी तरह एक चिंटू नाम का लड़का है जो रिपोर्ट देखता है और अपनी फ्रेंड पिंकू को इसके बारे में बताता है कि ऐसी बाढ़ आई कि रास्ते में जो भी कुछ था आया उसको बर्बाद कर दिया, बहा ले गया। तो फिर पिंकी कह रही है, हाँ चिंटू, मैंने देखा। क्या यह आश्चर्यजनक नहीं है कि जल जीवन भी दे सकती है और ले भी सकते हैं? बिल्कुल, जल के बिना तो हमारा जीवन असंभव है ना, और दे भी सकता और ले भी सकता है। हम पानी के बिना क्या करेंगे? मेरे पिताजी मुझे बता रहे थे कि उनके कारखाने में बहुत सारी चीज़ों के लिए काफ़ी जल की आवश्यकता होती है। क्या तुम जानते हो कि मशीनों को ठंडा करने के लिए भी जल की आवश्यकता होती है? कारखाना भी जल विद्युत संयंत्र द्वारा पैदा की हुई बिजली से चलता है। अब मैं समझ सकती हूँ कि विभिन्न युगों में मानव नदियों और अन्य जल स्रोतों जैसे झरनों, झीलों, पोखरों और मरुद्यानों के आसपास क्यों बसता था। तो और छात्रों, आपने सुना होगा कि जो हमारा सभ्यता है, मानव सभ्यता है, इसका विकास नदियों के किनारे ही हुआ है ना। जब विकास हुआ, क्योंकि जल ही जीवन है, हमें पीने के लिए जल चाहिए, है ना, खाना पकाने के लिए जल चाहिए, शरीर सफाई के लिए जल चाहिए, मतलब जल के बिना तो असंभव है, है ना। तो इसलिए उस समय में नदी, तालाब, पोखरों, झरनों, इन सब के किनारे आसपास ही बस्तियाँ बसती थी ताकि पानी की सुविधा आपूर्ति आराम से हो सके। आज ना हमारे पास इतनी सुविधा है कि हम टैंकर टंकी लगा के स्टोर कर लेते हैं या फिर पाइपलाइन के द्वारा पानी आती है, तो बहुत सारी सुविधा है। पहले तो इस तरह नहीं थी। तो पानी, जल जो है वो आपके लिए मतलब जीवन भी है और उससे आपको बहुत ज़्यादा बर्बादी भी हो सकती है। जल से आप बिजली भी उत्पन्न कर सकते हैं, है ना। जल से कारखानों में हर जगह बिना जल के तो संभव ही नहीं है कुछ। जैसे भी आपने देखा मशीन ठंडा करने के लिए, मशीन की सफाई के लिए हर जगह जल की आवश्यकता है, है ना। विद्युत संयंत्र इलेक्ट्रिसिटी पैदा करने के लिए जल चाहिए। तो बहुत सार मतलब जल का उपयोग हमारे लिए एक मूल्यवान उपयोग है। आगे देखते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि तीन चौथाई धरातल जल से ढका हुआ है। बिल्कुल हम जानते हैं ना, हमारी पृथ्वी तीन चौथाई जल से ढकी हुई है, परंतु इसमें प्रयोग में लाने योग्य अलवणीय जल का अनुपात बहुत कम है। देखिए तीन चौथाई तो जल है लेकिन लवणीय है, है ना, लवण की मात्रा उसमें ज़्यादा है। तो और जो उपयोग में लाने वाली है वो बहुत ही कम है। यह अलवणीय जल हमें सतही अपवाह और भौम जल स्रोतों से प्राप्त होता है। सतह पे जो जल होते हैं जैसे नदी, है ना, झरने, और जो ये भौम जल है भूमि के अंदर पाए जाने, अंदर जो जल मिलता है, जैसे ट्यूबवेल वगैरह खोद के या फिर कुआं वगैरह खोद के अंदर से जल निकाला जाता है ना, वही भौम जल हुआ, जिसका लगातार नवीकरण और पुनर्भरण जलीय चक्र द्वारा होता है। ठीक है, सारा जल जलीय चक्र में गतिशील रहता है, जिससे जल नवीकरण सुनिश्चित होता है। देखिए आप जल निकालते हैं हैंडपंप से, फिर वहाँ पे जल आ जाता है, तो ये क्या है, उसका पुनर्भरण होते जाता है, एक साइकिल चलते रहता है, जिससे आपने लिया जल फिर वहाँ पे वो आ गया, ठीक है ना, नया जल आ गया, आपने वो जल निकाला वहाँ पे नया जल आ गया, तो हमेशा रिसते रहता है नीचे से। ठीक है, आपको आश्चर्य हो रहा होगा कि जब पृथ्वी का तीन चौथाई भाग जल से घिरा है और जल एक नवीकरण योग्य संसाधन है, तब भी विश्व के अनेक देशों और क्षेत्रों में जल की कमी कैसे है। हाँ, ये तो सोचने वाली बात है ना कि अभी तो आप कह रहे हो जल नवीकरण है, है ना, और तीन तिहाई, तीन चौथाई जल से भरा हुआ है, तो फिर भाई जल की कमी कैसे। लेकिन अभी तो हमने ऊपर देखा ना कि तीन चौथाई जो जल है वो क्या है, लवणीय है, है ना। सैलिनिटी की मात्रा, सॉल्ट की मात्रा उसमें ज़्यादा है, नमक की मात्रा, लवण की मात्रा, है ना। देखिए, ऐसी भविष्यवाणी क्यों की जा रही है कि 2025 में 20 करोड़ लोग जल की नितांत कमी झेलेंगे। मतलब आने वाली जो 2020 है, 25 है, उसमें जल की काफ़ी कमी देखने को मिलेगी, है ना।
छात्रों, अब हम देखते हैं जल दुर्लभता और जल संरक्षण एवं प्रबंधन की आवश्यकता। ठीक है, इसमें देखिए, जल के विशाल भंडार और इसके नवीकरण योग्य गुणों के होते हुए भी यह सोचना भी मुश्किल है कि हमें जल की दुर्लभता का सामना करना पड़ेगा, है ना। हमें तो, हमारे पास तो धरातल पर तीन चौथाई जल है, है ना, और ये जल जल जो है वो नवीकरण भी होता है, फिर भी मतलब हमारे पास जल की दुर्लभता होगी, ये कैसे होगी देखते हैं। जैसे ही हम जल की कमी की बात करते हैं तो हमें तत्काल ही कम वर्षा वाले क्षेत्रों या सूखाग्रस्त इलाकों का ध्यान आता है। जैसे कम वर्षा राजस्थान की साइड होता है ना, और सूखाग्रस्त क्षेत्र उसी साइड जहाँ पे कम वर्षा होगी। हमारे मानस पटल पर तुरंत राजस्थान के मरुस्थल और जल से भरे मटके संतुलित करती हुई और जल भरने के लिए लंबा रास्ता तय करती पनिहारिनों, पनिहारिन जो पानी भरती हैं, के चित्र चित्रित हो जाते हैं, है ना। आपने देखा होगा राजस्थान की तस्वीर या प्रचार में, टीवी पे, एड में, पिक्चरों में राजस्थान में पानी की काफ़ी कमी होती है। औरतें माथे पे मटके लेके काफ़ी दूर दूर से जल लेकर जाती हैं, कभी तो जल भी नहीं मिलता। तो यह सच है कि वर्षा में वार्षिक और मौसमी परिवर्तन के कारण जल संसाधनों की उपलब्धता में समय और स्थान के अनुसार भिन्नता है, है ना। जहाँ पे वर्षा पड़ती है और जहाँ पे वर्षा नहीं पड़ती है, मौसमी परिवर्तन, जहाँ पे गर्मी ज़्यादा पड़ती है, गर्मी कम पड़ती है, तो उनके कारण स्थान स्थान में जल की भिन्नता है, जल के अनुपात में, अनुपात में। परंतु अधिकांशतया जल की कमी इनके अतिशोषण, अत्यधिक प्रयोग और समाज के विभिन्न वर्गों द्वारा जल के असमान वितरणों के कारण होती है। देखिए, ये कारण तो है कि वर्षा के कारण जल की कमी होना, सूखाग्रस्त क्षेत्र होना, लेकिन उससे भी ज़्यादा क्या क्यों प्रॉब्लम्स आती है, समस्या क्यों आती है, हम जल का अतिशोषण करते हैं, है ना, बर्बादी करना। अतिशोषण में क्या आया, बर्बादी करना। हमारे पास तो लवणीय जल की मात्रा कम है, हमने पहले भी देखा, अलवणीय जल जो हम यूज़ कर सकते हैं, तो उसका हम लोग अतिशोषण करते हैं, बर्बादी करते हैं। भाई पानी चला दो, छोड़ दो, बर्बाद करते रहो, है ना, अत्यधिक प्रयोग। हम्म? उसके बाद पानी में वाटर पोल्यूशन फैलाना, देखते होंगे आप नदियों में कितने फैक्ट्रीज फैक्ट्रीज़ के पाइप रहते हैं जिनमें गंदा जल निकल जाता है, नदियों के कूड़े कचड़े मल निकलते हैं, है ना। तो इस तरह और समाज के विभिन्न वर्गों में जल के असमान वितरण के कारण होती है। भाई जो जिनके पास पैसा है, संसाधन है, वो जल का पूरा उपयोग करते हैं, जिनके पास नहीं है भाई उनके पास तो जल की कमी है। तो इसके कारण भी जल जो है वो जल में कमी आती है, है ना। क्या यह संभव है कि किसी क्षेत्र में प्रचुर मात्रा में जल संसाधन होने के बावजूद भी वहाँ जल की दुर्लभता हो?
हमारे कई शहर इसके उदाहरण हैं। देखिए, ये संभव है कि जल की प्रचुरता भी है, फिर भी जल की दुर्लभता झेलनी पड़ रही है। देखिए, उदाहरण के तौर पे तो जल दुर्लभता अत्यधिक और बढ़ती जनसंख्या और उसके परिणाम स्वरूप जल की बढ़ती मांग और उसके असमान वितरण का परिणाम हो सकती है। देखिए, जनसंख्या बढ़ेगी, जल का कंजप्शन बढ़ेगा, मतलब पानी का उपयोग बढ़ेगा, है ना, पानी की डिमांड बढ़ेगी, मांग बढ़ेगी, पानी का उपयोग ज़्यादा होना, होने लगेगा। तो जन, अत्यधिक जनसंख्या, असमान वितरण, भाई कहीं पानी है और कहीं पानी नहीं है, है ना। एक ही जगह पे आप देखोगे कि पानी के लिए औरतें, देखिए जैसे नीचे तस्वीर में दिया हुआ मटका मटका लेके खड़ी है ना, स्टील का घड़ा, और उसके बाद आप कहीं देखोगे भाई आराम से पानी मिल रहा है, पानी बह रहा है। एक ही जगह पे आप ये चीज़ देखोगे, एक ही क्षेत्र में, आपने अपने आसपास के क्षेत्र में देखा होगा कि कहीं पे तो टैंकर आता है पानी का और लोग वहाँ पे लंबी लाइन लगा के रखते हैं पानी लेने के लिए। किन्हीं के घर में भाई दस दस बहुत अच्छी तरह से बोरिंग है, पानी है, जल है। तो ये असमान वितरण जो है ये बहुत ही मुश्किलें ला देता है। जल अधिक जनसंख्या के लिए घरेलू उपयोग में ही नहीं बल्कि अधिक अनाज उगाने के लिए भी चाहिए। अब देखिए, बिल्कुल सही बात है कि सिर्फ जल जो है वो हमारे घर के उपयोग के लिए नहीं, भाई पीने, नहाने, खाने, धोने के लिए नहीं, बल्कि अनाज उगाने के लिए भी चाहिए, है ना। अतः अनाज का उत्पादन बढ़ाने के लिए जल संसाधनों का अति शोषण करके ही संचित क्षेत्र बढ़ाया जा सकता है। अब देखिए, अनाज उत्पादन को बढ़ाना है तो जल तो चाहिए, बिना जल के तो अनाज का उत्पादन नहीं होगा। तो अब उसके लिए क्या करते हैं, जो बंजर भूमि है या फिर अत्यधिक जल का शोषण करते हैं और उस, उस क्षेत्र को सिंचित बनाया जाता है, मतलब सींचने योग्य जल को डाल डाल के बनाया जाता है और शुष्क ऋतु में भी खेती की जा सकती है। अब गर्मी के समय जब जल की कमी रहती है, शुष्क ऋतु रहते हैं, तो क्या करते हैं, अत्यधिक जल का उपयोग खेती के लिए करते हैं, तभी खेती हो पाती है, बिना जल के तो खेती नहीं होगी। सिंचित कृषि में जल का सबसे ज़्यादा उपयोग होता है। शुष्क कृषि तकनीकों तथा सूखा प्रतिरोधी फसलों के विकास द्वारा अब कृषि क्षेत्र में क्रांति लाने की आवश्यकता है, है ना। तो शुष्क कृषि तकनीक है और सूखा प्रतिरोध फसलें हैं जो सूखा में भी उग सकती हूँ। तो इस तरह की विकास लाके और कृषि क्षेत्र में क्रांति लाने की आवश्यकता। नीचे देखिए तस्वीर में किस तरह बाढ़ में एक देखिए बच्चा फंसा हुआ है। फिर आप देखिए Kashmiri earthquake survivor carries water and snow in a devastated village, किस तरह बर्फ में एक महिला घड़ा में जल भर के ले जा रही है, है ना। एक और इजराइल जैसे 25 सेंटीमीटर पच्चीस सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाले देश में जल का कोई अभाव नहीं तो दूसरी ओर 114 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाले हमारे देश में प्रतिवर्ष किसी भाग में सूखा आवश्यक पड़ता है। तो इस तरह का जल का वितरण, जल होने के कारण भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके कारण जल की पर्याप्त मात्रा जो है वो पूर्ति नहीं हो पा रही है। ठीक है, देखिए आपने टेलीविज़न विज्ञापनों में देखा होगा कि बहुत से किसान के खेतों पर अपने निजी कुएँ और नलकूप हैं जिसमें सिंचाई करके वे उत्पादन बढ़ा रहे हैं। बिल्कुल आपने बहुत सारे टीवी में देखा होगा, प्रचार में देखा होगा, जो राजस्थान वगैरह का सीन दिखाता है या फिर खेती वगैरह दिखाता है पंजाब हरियाणा साइड का, तो आप देखोगे कि बहुत सारे किसानों के पास अपने निजी कुएँ हैं, नलकूप हैं, मोटर लगे होते हैं ना, खेत में पानी जाती है तो सिंचाई करके उत्पादन बढ़ा रहे हैं। परंतु आपने सोचा है कि इसका परिणाम क्या हो सकता है? देखिए, ये जो कुएँ हैं या फिर नलकूप है, ये तो भूमि के अंदर के ही जल निकाल रहे हैं, भौम जल को निकाल रहे हैं, तो इसके कारण भौम जल स्तर नीचे गिर सकता है। अगर हम अत्यधिक उपयोग करेंगे तो क्योंकि लवणीय जल हमारे पास कम है तो वो जल तो ख़त्म होगा ना, खेती में हम निकालते जा रहे हैं और खेती में बहुत अत्यधिक लगता है और लोगों के लिए जल की उपलब्धता में कमी हो सकती है और भोजन सुरक्षा खतरे में पड़ सकती है। ठीक है, स्वतंत्रता के बाद भारत में तेजी से औद्योगिकरण और शहरीकरण हुआ, है ना। स्वतंत्रता के बाद औद्योगिकरण हुआ ना, इंडस्ट्रियलाइजेशन, बहुत सारे उद्योग स्थापित किए गए, इंडस्ट्रीज लगाई गई, है ना, फैक्ट्रीज लगाई गई, शहरीकरण हुआ, अर्थात गांव से लोग शहर की तरफ आने लगे या शहर में बदलाव होने लगा, पेड़ों की कटाई होने लगी, उसको शहर में तब्दील किया गया, है ना, और विकास के अवसर प्राप्त हुए। आजकल हम हर जगह बहुराष्ट्रीय कंपना कंपनियां, एम एन सी सुनते हैं ना, बहुराष्ट्रीय कंपनियां, बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं, बड़े औद्योगिक घरानों के रूप में फैली हुई हैं। उद्योगों की बढ़ती हुई संख्या के कारण अलवणीय जल संसाधनों पर दबाव बढ़ रहा है। अभी मैंने आपको पहले बताया कि फैक्ट्रीज क्या करती हैं कि अपने जितने भी गंदगी है, है ना, उसको क्या करती हैं, जल में बहा देती हैं, नदी में उसके निकाल के रख देते हैं नाला और वो नदी में चला जाता है। फैक्ट्रीज से इस तरह से नाला बनाया जाता है कि फैक्ट्रीज की सारी गंदगी जो है वो जल पे चली जाती है। अब नदी का जल तो आपका लवणीय है, हमारे यूज़ का है, और वो पूरा क्या होता है, नदी का जल पॉल्यूटेड हो जाता है, प्रदूषित हो जाता है। तो इसके कारण क्या हो रहा है, उद्योगों की बढ़ती हुई संख्या के कारण अलवणीय जल संसाधनों पर दबाव बढ़ रहा है। उद्योगों को अधिक जल के अलावा उनको चलाने के लिए ऊर्जा की भी आवश्यकता होती है। देखिए, उद्योग जब कोई चलता है तो अभी हमने ऊपर भी देखा कि फैक्ट्रीज़ में जो है वो जल का बहुत उपयोग है। ऐसा तो नहीं होता ना, जल के बिना तो कुछ भी नहीं हो सकता। जल का उपयोग है, बहुत से कामों में जल का उपयोग है और उसके साथ साथ उसको ऊर्जा भी चाहिए, है ना, बिना एनर्जी के तो कोई मशीन काम नहीं करेगी। और इसकी काफ़ी हद तक पूर्ति जल विद्युत से होती है। अब ये जो ऊर्जा चाहिए फैक्ट्रीज़ में, इसकी पूर्ति कहाँ से होती है? जल से होती है। बहुत जगह हाइड्रो प्लांट्स लगाए हुए हैं, तो ये क्या करते हैं, जल से विद्युत उत्पन्न करते हैं और ये फैक्ट्रीज़ में यूज़ होती हैं। वर्तमान समय में भारत में कुल विद्युत का लगभग 22% भाग जल विद्युत से प्राप्त होता है। अब देखिए, भारत में जितने विद्युत हैं वर्तमान में, उसका 22% भाग जो है वो जल विद्युत से प्राप्त होता है। इसके अलावा शहरों की बढ़ती संख्या और जनसंख्या तथा जीवन शहरी जीवन शैली के कारण न केवल जल और ऊर्जा की आवश्यकता में बढ़ोतरी हुई है, अपितु इससे संबंधित समस्याएं और भी गहरी हुई हैं। यदि आप शहरी आवास समितियों या कॉलोनियों पर नज़र डालें तो आप पाएंगे कि उनके अंदर जल पूर्ति के लिए नलकूप स्थापित किए गए हैं। इसमें कोई आश्चर्य नहीं है कि शहरों में जल संसाधनों का अतिशोषण हो रहा है और इसकी कमी होती जा रही है। अब देखिए, जनसंख्या बढ़ रहा है, शहरीकरण बढ़ रहा है, तो लोग क्या हो रहा है ना, पानी को गांव में क्या था, पानी को बहुत ही सीमित तरीके से अभी भी आप देखोगे तो यूज़ करते हैं, लेकिन शहरों में जो है बढ़ती जनसंख्या और शहरीकरण के कारण जो शहरी जीवन शैली, उसमें जल का बहुत ज़्यादा उपयोग हो रहा है। शहर में जिस तरह से लोग जीते हैं, है ना, तो उस तरह में बहुत पानी की बर्बादी हो रही है। और जो फैक्ट्री, ये आपकी कॉलोनीज़ हैं, शहरी आवास हैं, समितियाँ आप देखते हो कॉलोनी पे कॉलोनी बने हुए, तो क्या इन लोग क्या मतलब अपना पर्सनल नलकूप स्थापित किया गया है इन लोग के लिए। इससे क्या होता है, भूमिगत जल तो आप ले रहे हो और उसका पर्सनलाइज यूज़ कर रहे हैं, अप, अपने से खुद से यूज़ कर रहे हैं ज़्यादा, तो शहरी तरीक़ों से यूज़ कर रहे हैं, शहरी जीवन शैली के तरीक़ों से, तो जल की बहुत उपयोगिता, जल का शोषण बहुत अधिक बढ़ रहा है, जल संसाधन का शोषण, जिससे जल की कमी होती जा रही है। अब तक हमने आइए छात्रों देखते हैं, अब तक हमने जल दुर्लभता के मात्रात्मक पहलू की ही बात की। आओ हम ऐसी स्थिति के बारे में विचार करें जहां लोगों की आवश्यकता के लिए काफ़ी जल संसाधन है, परंतु फिर भी इन क्षेत्रों में जल की दुर्लभता है। देखिए, मतलब आवश्यकता पूर्ति के लिए जल संसाधन पूरा है, वहाँ पे दिख रहा है जल है भाई, लेकिन इन क्षेत्रों में फिर भी जल की दुर्लभता है। अब ऐसा कैसे हो सकता है? तो ऐसे हो सकता है, यह जल दुर्लभता जल की खराब गुणवत्ता के कारण हो सकती है। देखिए, जल तो है बट उसकी जो यूज़ करने का जो उसका क्या बोलते हैं गुणवत्ता है, उसकी क्वालिटी है, वो क्या है, वो ख़राब है। अब तो ख़राब क्वालिटी के जल आप पी नहीं सकते हो, बहुत सारी चीज़ों में आप खाना बनाने में भी उपयोग नहीं ला सकते हो, तो जल है फिर भी आपके लिए यूज़फुल नहीं है।
पिछले कुछ वर्षों से यह चिंता का विषय बनता जा रहा है कि लोगों की आवश्यकता के लिए प्रचुर मात्रा में जल उपलब्ध होने के बावजूद यह घरेलू और औद्योगिक अपशिष्टों, रसायनों, कीटनाशकों और कृषि में प्रयुक्त उर्वरकों द्वारा प्रदूषित है और मानव उपयोग के लिए खतरनाक है। देखिए, अभी हमने ऊपर में पढ़ा कि जो इंडस्ट्रीज़ होते हैं, औद्योगिक होते हैं, वो क्या करते हैं, अपना अपशिष्ट रसायन ये सब क्या करते हैं, नदी में बहा देते हैं। किसान क्या करते हैं, खेतों में अत्यधिक कीटनाशक का उपयोग करते हैं और वो क्या होती है, वर्षा के द्वारा बह के फिर नदियों में चली जाती है। कृषि में प्रयुक्त उर्वरक प्रदूषित जल को भी प्रदूषित करती है, वो भूमिगत जल में भी जाती है रिस मिट्टी के अंदर से, और उसके बाद मानव द्वारा उपयोग के लिए तो इस तरह के जल जो जो नदी में चले गए हैं तो ये क्या करते हैं, वाटर को पॉल्यूटेड बना देते हैं। पढ़ा है ना वाटर प्रदूषण, जल प्रदूषण, तो प्रदूषित जल जल तो है लेकिन आप उस, वो इतनी बुरी तरह प्रदूषित है कि आप उसका उपयोग नहीं कर सकते हैं, है ना। अधिकांश शहर जो है नदियों के पास बसे हुए हैं, लेकिन वो नदी के जल को इतनी बुरी तरह प्रदूषित किया जा चुका है, किस तरह से औद्योगिक अपशिष्टों, रसायनों, कीटनाशकों के द्वारा, कृषि में प्रयुक्त उर्वरकों के द्वारा, कि वो जल उपयोग के लायक ही नहीं। भूमिगत जल भी आप देखोगे कहीं कहीं का सुना होगा आपने या देखा होगा आपने कि कहीं कहीं पे नलकूप लगाए गए और वो भूमिगत जल कुएं खोदे गए, लेकिन वो जल उपयोग के लायक नहीं है, है ना। आइए देखते हैं, भारत की नदियाँ सरिताएं जहरीली धाराओं में परिवर्तित हो गई हैं और बड़ी नदियां जैसे गंगा और यमुना कोई भी शुद्ध नहीं है। बढ़ती जनसंख्या, कृषि आधुनिकीकरण, नगरीकरण और औद्योगिकरण का भारत की नदियों पर अत्यधिक दुष्प्रभाव है और हर दिन गहराता जा रहा है। इससे संपूर्ण जीवन खतरे में है। अभी हमने कहा ना कि उद्योग औद्योगिकरण के कारण अपशिष्ट को बहा दिया जाता है, और एक तो इंडस्ट्रीज़ है नहीं कि भाई चलो भाई एक इस तरह की लाखों इंडस्ट्रीज़ हैं, है ना, और उसके जल, गंदे जल अपशिष्ट को नदी में गिरा दिया जाता है, बहा दिया जाता है। इससे क्या होती है, नदी बिल्कुल बुरी तरह प्रदूषित होती है। उर्वरकों का बहुत अधिक ज़्यादा, कीटनाशकों का अधिक मात्रा में प्रयोग, इससे क्या होता है, वो मिट्टी के अंदर चली जाती है और भूमिगत जल को नाश करती हैं, है ना। तो बहुत सारी जो नदियाँ, छोटी नदी सरिताएँ जहरीली हो गई हैं और वो सरिताएँ जाके जब बड़ी नदी में मिलती हैं तो वो उस जल को भी शुद्ध नहीं रख रही हैं, जिसके कारण क्या हो रहा है कि हर दिन ये संकट बढ़ रहा है और संपूर्ण जीवन खतरे में। अब जल ही नहीं मिलेगा तो आप जियोगे कैसे, है ना। अपने आपने अनुभव कर लिया होगा कि समय की मांग है कि हम अपने जल संसाधन का संरक्षण और प्रबंधन करें। इतना जब हमने ऊपर पढ़ा तो इसको पढ़ के तो आप समझ गए होंगे भाई जल हमारा खतरे में, इसका संरक्षण करना है, इस संसाधन को प्रबंधन करना है, है ना। स्वयं को स्वास्थ्य संबंधी खतरों से बचाएं, खाद्यान्न सुरक्षा, अपनी आजीविका और उत्पादक क्रियाओं की निरंतरता को सुरक्षित सुनिश्चित करें और अपने प्राकृतिक परितंत्र को निम्न डिग्रेडेशन होने से बचाएं। जल संसाधन के अतिशोषण और कुप्रबंधन से इन संसाधनों का ह्रास हो सकता है और पारिस्थितिक संकट की समस्या पैदा हो सकती है, जिसका हमारे जीवन पर गंभीर प्रभाव हो सकता है। अब देखिए, इतनी बातों से तो ये बात क्लियर हो चुकी है, बिल्कुल स्पष्ट हो चुकी है कि भाई जल का संरक्षण करना, जल का प्रबंधन करना अति आवश्यक है, नहीं तो हमारा जीवन खतरे में है है ना। अपनी आजीविका के लिए, उत्पादक क्रियाओं के लिए भाई शुद्ध जल रहेगा तभी तो कृषि होगी। अब वो नदी के पॉल्यूटेड जल से तो आप अनाज नहीं उगा लोगे ना, सूख जाएँगे अनाज, उगेंगे ही नहीं। और अगर जल गंदा रहेगा तो उसमें जो पारिस्थितिक तंत्र जो है हमारा, जिसके कारण हमारा जीवन संभव है कि वायु, जल, मानव, जैव, जैविक, अजैविक सारे पदार्थ मिलके जो पारिस्थितिक तंत्र का अजैविक पदार्थ मिलके जो निर्माण करते हैं, अब जल को प्रदूषित करेंगे तो वहाँ की तो पारिस्थितिक तंत्र खत्म, बिगड़ जाएगी, है ना। तो इससे क्या होगी, हमारे जीवन पर गंभीर प्रभाव पड़ सकता है, है ना। अब देखिए, बहुउद्देशीय नदी परियोजनाएँ और समन्वित जल संसाधन प्रबंधन। अब इन सब समस्याओं को देखते हुए बहुउद्देशीय नदी परियोजनाएँ सरकार ने लाई हैं, समन्वित जल संसाधन प्रबंधन लाया। अब क्या है वो हम देखते हैं। हम जल संस जल का संरक्षण और प्रबंधन कैसे करें, है ना। अब तो हमने अभी पहले देखा कि भाई हमें बोल दिया, हम समझ रहे हैं कि जल का संरक्षण भी करना और प्रबंधन ही करना है, तभी आगे चलेगा। लेकिन हम जल का संरक्षण और प्रबंधन कैसे करें? पुरातत्व वैज्ञानिक और ऐतिहासिक अभिलेख दस्तावेज बताते हैं कि हमने प्राचीन काल से सिंचाई के लिए पत्थरों और मल मलबे से बांध, जलाशय अथवा झीलों के तटबंध और नहरों जैसी उत्कृष्ट जलीय कृतियाँ बनाई हैं। तो हमारे जो पुराने रिकॉर्ड्स हैं, जो इतिहास है, अभिलेख है, ये सब बताता है कि किस तरह हमने प्राचीन काल में सिंचाई के लिए पत्थरों और मलबों से बांध बनाया। भाई उसमें भी नदियाँ थी, बांध बना के किस तरह सिंचाई किया, जलाशय बनाए अथवा झीलों और तटबंध और नहरें जैसे उत्कृष्ट जलीय कृतियाँ बनाई, है ना। तो इसमें कोई आश्चर्य नहीं होगा कि हमने यह परिपाटी आधुनिक भारत से भी जारी रखी है और अधिकतर नदियों के बेसिनों पर बांध बनाए हैं। मतलब ये प्राचीन समय में तो होते ही रहा है और नए समय में भी कितनी सारी परियोजनाएं हैं, नहरों का निर्माण होता है, कैनाल्स जो आपने सुना होगा निर्माण होता है। तो ये सब तो अभी भी हम कर रहे हैं, इसमें कोई भी ए, मतलब आश्चर्य की बात नहीं है, है ना। हम अभी भी इस तरह के परियोजनाओं का निर्माण कर रहे हैं। देखिए, प्राचीन भारत में जलीय कृतियाँ जो हैं इसमें दिया हुआ है, ईसा से एक शताब्दी पहले इलाहाबाद के नज़दीक श्रृंगवेरा में गंगा नदी की बाढ़ के जल को संरक्षित करने के लिए एक उत्कृष्ट जल संग्रहण तंत्र बनाया गया था। मतलब ईसा से एक शताब्दी पहले, सोचिए कितनी पुरानी बात है, उस समय जल संग्रहण तंत्र बनाया गया था। दूसरा देखिए, चंद्रगुप्त मौर्य के समय बृहद स्तर पर बांध, झील और सिंचाई तंत्रों का निर्माण करवाया गया था। मतलब हमारे यहाँ जल का संरक्षण और जल का जो आ, मतलब नियोजित रूप से प्रबंधन है वो शुरू से होते आ रहा है। आप देखिए, कलिंग, उड़ीसा, नागार्जुन कोंडा, आंध्र प्रदेश, बेन्नूर, कर्नाटक और कोल्हापुर महाराष्ट्र में उत्कृष्ट सिंचाई तंत्र होने के सबूत मिलते हैं। मतलब जो हमारा प्रबंधन है और संरक्षण है बहुत पहले से तरीके से होते आ रहा है, प्लान्ड वे में होते आ रहा है, नियोजित रूप में होते आ रहा है। अप, अपने समय की सबसे बड़ी कृत्रिम झीलों में से एक है भोपाल झील, है ना, ग्यारहवीं शताब्दी में बनाई गई थी। सोचिए उस समय कृत्रिम झील बना, मानव कृत्रिम झील मतलब मानव निर्मित झील, मानव ने यह झील बनाई थी, आर्टिफिशियल लेक जो बोलते हैं, है ना। चौदहवीं शताब्दी में इल्तुतमिश ने दिल्ली में सिरी फोर्ट क्षेत्र में जल की सप्लाई के लिए हौज खास एक विशिष्ट तालाब बनाया था। बताइए ये सब कितने पुराने, देखिए यहाँ पे यहाँ पे हीराकुंड बांध का तस्वीर दिया हुआ है, ठीक है। आइए देखते हैं बांध क्या है और वे हमें जल संरक्षण और प्रबंधन में कैसे सहायक हैं। अब देखते हैं तो परंपरागत बांध नदियों और वर्षा जल को इकट्ठा करने के बाद में उसे खेतों की सिंचाई के लिए उपलब्ध करवाते थे। जो ट्रेडिशनल बांध थे, परंपरागत बांध थे, वो क्यों बनाए जाते थे? ताकि वो नदियों पे बनाए जाते थे और वर्षा जल को इकट्ठा करने के बाद उसे खेतों में सिंचाई के लिए उपलब्ध करवाते थे। आजकल बांध सिर्फ सिंचाई के लिए ही नहीं बनाए जाते, अपितु उनका उद्देश्य विद्युत उत्पादन, घरेलू और औद्योगिक उपयोग, जल आपूर्ति, बाढ़ नियंत्रण, मनोरंजन, आंतरिक नौचालन और मछली पालन भी है। मतलब पहले जो थे वो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ <laughs> सिंचाई के लिए किए जाते थे, लेकिन आज जो बनाए जाते हैं वो बहुउद्देशीय हैं, एक साथ बहुत सारे उद्देश्यों को पूरा करते हैं, जिसमें घरेलू, औद्योगिक, है ना, उत्पादन, विद्युत उत्पादन, बाढ़ नियंत्रण, मनोरंजन, आंतरिक नौचालन और मछली पालन इत्यादियों के लिए उपयोग किया जाता है। हम्म, जहाँ एकत्रित जल के अनेकों उपयोग समन्वित होते हैं। उदाहरण के तौर पर सतलुज व्यास बेसिन में देख में भाखड़ा नंगल परियोजना, है ना, सतलुज व्यास पे भाखड़ा नंगल परियोजना का जल विद्युत उत्पादन और सिंचाई दोनों में काम आता है। अभी हमने बहुउद्देश्य उद्देश्य योजनाएं पढ़ी, तो उसमें देखिए आप जो भाखड़ा नंगल है वो दो उद्देश्यों की पूर्ति करती है। पहला क्या करती है, एक तो विद्युत उत्पादन करती है और दूसरा सिंचाई के काम में आती है। इसी प्रकार महानदी बेसिन में हीराकुंड परियोजना जो है जल संरक्षण और बाढ़ नियंत्रण का समन्वय है। जल संरक्षण भी है और बाढ़ नियंत्रण के लिए भी दो पर्पस के लिए इसको बनाया गया है। देखिए बांध के विषय में थोड़ा और दिया हुआ है कि बांध बहते जल को रोकने, दिशा देने या बहाव कम करने के लिए खड़ी की गई बाधा है। ठीक है, बांध जो है वो क्या है, वो बहते जल को रोकने, दिशा देने और बहाव को कम करने के लिए खड़ी की गई बाधा है, है ना, जो आम तौर पर जलाशय, झील अथवा जल भरण बनाती है।
बाँध का अर्थ जलाशय से लिया जाता है, ना कि इसके ढांचे से। अधिकतर बांधों में एक ढलवा हिस्सा होता है, इसके ऊपर से या अंदर से जल रुक रुक कर या लगातार बहता है। बांधों का वर्गीकरण उनकी संरचना और उद्देश्य या ऊंचाई के अनुसार किया जाता है। संरचना और उसमें प्रयुक्त पदार्थों के आकार पर, आधार पर बांधों को लकड़ी के बाँध, तटबंध बाँध या पक्का बाँध के अलावा कई उपवर्गों में बांटा जा सकता है। ऊंचाई के अनुसार बांधों को बड़े बाँध और मुख्य बाँध या नीच बाँध, माध्यम मध्यम बाँध और उच्च बांधों में वर्गीकृत किया जा सकता है। तो देखिए, बाँध भी जो है वो लकड़ी के भी होते हैं, है ना, तटबंध बाँध भी होता है, तट को बाँध के, और ये पक्का बाँध भी होता है। मतलब इस तरह से बांधों को बांटा गया है। अब ऊंचाई और मतलब ऊंचाई के अनुसार भी बड़े बाँध, मध्यम बाँध, छोटे बाँध, इनमें उच्च बाँध, निम्न बाँध, इस तरह से इसको बांटा गया है। तो बाँध जो है वो कोई भी बहते हुए जल को रोकने के लिए बनाया जाता है, है ना, या उसको दिशा देने के लिए बनाया जाता है, बहाव को कम करने के लिए बनाया जाता है, है ना। ठीक है, आगे देखिए, स्वतंत्रता के बाद शुरू की गई समन्वित जल संसाधन, स्वतंत्रता के बाद शुरू गई की गई समन्वित जल संसाधन प्रबंधन उपागम पर आधारित बहुउद्देशीय परियोजनाओं को उपनिवेशिक काल में बनी बाधाओं को पार करते हुए देश को विकास और समृद्धि के रास्ते पर ले जाने वाले वाहन के रूप में देखा गया। स्वतंत्रता के बाद जो समन्वित जल संसाधन प्रबंधन उपागम जो है, बहु बहुउद्देशीय परियोजना को जो है, जो उपनिवेश काल में बाधाएँ थी, है ना, उसको पार करते हुए देश के विकास के लिए इसको समृद्ध रास्ते पर ले जाने वाले वाहन के रूप में देखा। मतलब अब जो है ये जो बाँध हैं जो हैं, ये स्वतंत्रता के बाद जो है, मतलब देश को विकास की तरफ ले जाए, इस पर्पज से इसको बनाया जा रहा है। जवाहरलाल नेहरू गर्व से बांधों को आधुनिक भारत के मंदिर कहा करते थे। तो आधुनिक भारत के मंदिर किसे कहा गया? बाँध को कहा गया है। और इसे किसने कहा है? जवाहरलाल नेहरू ने कहा है। उनका मानना था कि इन परियोजनाओं के चलते कृषि और ग्रामीण अर्थव्यवस्था, औद्योगिकरण और नगरीय नगरीय अर्थव्यवस्था समन्वित रूप से विकास करेगी। मतलब सिर्फ एक ही नहीं, मल्टीपर्पज़ यूज़ होगा, कृषि में भी उपयोग आएगा, ग्रामीण अर्थव्यवस्था को भी फायदा करेगा, नगरीय अर्थव्यवस्था को भी फायदा करेगा। तो इस तरह से ये मल्टीपर्पज़ वर्क करेगा। इसलिए इसे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने क्या कहा था? आधुनिक भारत का मंदिर। पिछले कुछ वर्षों में बहुउद्देशीय परियोजनाओं और बड़े बाँध कई कारणों से परिनिरीक्षित और विरोध के विषय बन गए हैं।
देखिए, बहुत सारे कुछ वर्षों में आपने देखा होगा जो बहुउद्देशीय परियोजना, इस पर काफ़ी न्यूज़ में आपने सुना होगा, बातें होती हैं, विरोध किया जाता है, तो क्यों है? देखिए बहुत सारे कारण हैं इसके, है ना। नदियों पर बांध बनाने और उनका बहाव नियंत्रित करने से उनका प्राकृतिक बहाव अवरुद्ध होता है। बिल्कुल, अभी हमने ऊपर देखा कि बहते हुए जल को रोकने और या उसको दिशा देने के लिए बांध बनाया जाता है। अब अगर नदियों पर आप बांध बनाएंगे तो उसका क्या होगा, जो नेचुरल बहाव है, तो बहाव जो नियंत्रित करने से उनका प्राकृतिक बहाव अवरुद्ध होता है, बिल्कुल अवरुद्ध होगा। आप कहीं पे आप रोक देंगे, जल को बहाइए और बीच में कुछ उसको रोकने के लिए लगा दीजिए, तो देखिएगा कि उनका जो नेचुरल बहाव है वो तो रुक जाएगा, है ना। इसके कारण तलछट बहाव कम हो जाता है और अत्यधिक तलछट जलाशय की तली पर जमा हो जाता है। अब देखिए, हमने पहले भी पढ़ा है कि नदी जब बहती है, है ना, ड्रेनेज में पढ़ा है ना नाइन्थ में, नदी जब बहती है तो अपने साथ तलछट को लेकर बहती है, है ना। तो वो क्या होता है, जब आप बांध बना दिए तो तलछट का बहाव बिल्कुल कम हो जाता है और जलाशय के पास तलछट जमा होता रहता है, जिससे नदी का तल अधिक चट्टानी हो जाता है और नदी जलीय जीव आवासों में भोजन की कमी हो जाती है, है ना। बांध नदियों को टुकड़ों में बांध बांट देते हैं, जिससे विशेषकर अंडे देने वाले देने की ऋतु में जलीय जीवों का नदियों में स्थानांतरण अवरुद्ध हो जाता है। अब देखिए, बाढ़ बांध के कारण क्या होता है, नदी जो तो टुकड़ों में बढ़ जाती है, क्योंकि नदी तो बहती आ रही है, उसे बहना है, और आप बीच में कुछ खड़ा कर दोगे तो कुछ देखिए पानी इधर चला जाएगा, पानी उधर चला जाएगा, पानी तो अपना रास्ता ढूंढता है बहने के लिए। तो इससे क्या होता है, जो अंडे देने वाले जो प्राणी होते हैं, जो जलीय प्राणी होते हैं, वो क्या होता है, जलीय जीव जो होते हैं, नदी में स्थानांतरण जो उनका होता है अवरुद्ध हो जाता है, वो एक जगह रुक जाते हैं ना, वहाँ पे आके आप बांध बना दिया तो आपने। बाढ़ के मैदान में बनाए जाने वाले जलाशयों द्वारा वहाँ मौजूद वनस्पति और मिट्टियाँ जल में डूब जाती हैं। अब आप बांध बना दोगे तो पानी आके वहाँ जमा होने लगेगा, तो वहाँ का जो जलाशय है और मौजूद वनस्पति है वो क्या होगी, पानी में डूब जाएगी, जो कालांतर में अपशिष्ट घटित हो जाती है, अपघटित हो जाती है। बहुउद्देशीय परियोजनाएं और बड़े बांध नए पर्यावरणीय आंदोलन जैसे नर्मदा बचाओ आंदोलन सुना होगा आपने, तो ये बहुउद्देशीय परियोजनाएं हैं और बड़ा बांध है और टिहरी बांध आंदोलन के कारण भी बन गए हैं। हम्म।
इन परियोजनाओं का विरोध मुख्य रूप से स्थानीय समुदायों के बृहद स्तर पर विस्थापन के कारण है। अब कहीं आप नदी को रोक के बाँध बना रहे हो तो वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उनका विस्थापन हो रहा है, इसके कारण वहाँ पे विरोध जारी है। आमतौर पर स्थानीय लोगों को उनकी ज़मीन, आजीविका और संसाधन से लगाव एवं नियंत्रण देश के बेहतरी के लिए कुर्बान करना पड़ता है। बिल्कुल, अगर आप वहाँ पे बाँध बना रहे हैं, परियोजना बना रहे हैं, बड़े बड़े बाँध बना रहे हैं, तो उसके लिए उनकी ज़मीन चाहिए, है ना। स्थानीय लोगों की ज़मीन, आजीविका, जो वहाँ पे रहते हैं तो उनकी आजीविका वहाँ पे रहते है, उनके संसाधन से जो लगाव होते हैं, तो ये सबको उनको कुर्बान करना पड़ता है। इसलिए अगर स्थानीय लोगों को इन परियोजनाओं का लाभ नहीं मिल रहा है तो किसको मिल रहा है? शायद ज़मींदारों और बड़े किसानों को या उद्योगपतियों और कुछ नगरीय क्षेत्रों को। अभी हमने ऊपर पढ़ा ना कि जो संसाधन का असमान वितरण है, कुछ ही लोग के पास ये संसाधन जा रहे हैं और कुछ लोग जो हैं बिल्कुल संसाधन से परे रह रहे हैं। तो इस कारण क्या हो रही है कि जैसे नर्मदा बचाओ आंदोलन और टिहरी बाँध में आपने आंदोलन देखा, तो इसी कारण हो रही है कि भाई गरीबों के या फिर वहाँ पे जो ग्रामीण लोग हैं, आवासीय लोग हैं, उनकी तो ज़मीन भी जा रही है, आजीविका भी जा रही है, है ना, और उनका जो लगाव है अपने संसाधन से वो भी जा रहा है, लेकिन उन्हें उसकी उसका कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा, इस कारण वहाँ पे आंदोलन हो रहा है, है ना। सिंचाई के कई क्षेत्र में फसल प्रारूप परिवर्तित कर दिया गया है, जहाँ किसान जल गहन और वाणिज्य फसलों की ओर आकर्षित हो रहे हैं, जिससे मृदाओं के लवणीकरण जैसे गंभीर परिस्थितियाँ परिणाम हो रहे हैं। देखिए, अब सिंचाई के जो क्षेत्र में फसल प्रारूप है उसको परिवर्तन कर दिया गया है। अब वहाँ पर क्या हो रहा है, किसान जो है वाणिज्य फसलों को उगाना शुरू कर दिए हैं, है ना, जलगाहन फसलों को उगाना शुरू कर दिए हैं। मृदाओं का लवणीकरण जैसे गंभीर मतलब मृदाओं में लवणीकरण बढ़ते जा रहा है, है ना, लवण की मात्रा बढ़ते और लवण की मात्रा बढ़ेगी तो क्या होगा, जल जो है वो जल का ह्रास हो रहा है, फसलें बर्बाद होंगी, मिट्टी का उर्वरक शक्ति खत्म होगा, तो इससे जो है वो खेती भी कम होगी। इसी दौरान इससे अमीर भूमि मालिकों और गरीब भूमिहीनों में सामाजिक दूरी बढ़ाकर सामाजिक परिदृश्य बदल दिया। अब क्या हो रहा है, जिनके पास पैसा है वो क्या कर रहे हैं कि वाणिज्य फसलों, जल मतलब भाई उगा लो प्रॉफिट कमाने के लिए, ना जल का सोच रहे हैं ना भूमि का सोच रहे हैं। लेकिन जो भूमिहीन और गरीब तबके के लोग हैं वो तो बड़े पैमाने पर इस तरह के काम नहीं कर पा रहे और उससे क्या हो रहा है, उनका भी विनाश हो रहा है, उनकी भूमि भी जा रही है, जल जा रहा है। तो इससे सामाजिक परिदृश्य परिदृश्य बदल गया है। जैसा कि हम देख सकते हैं कि बाँध उसी जल के अलग अलग उपयोग और लाभ चाहने वाले लोगों के बीच संघर्ष पैदा करते हैं, है ना। हमने भी देखा कि बाँध बन गया तो कितने लोगों को प्रॉब्लम होने लगा, है ना, क्योंकि अभी हमने देखा ना, ज़मीन कुर्बान करना पड़ता है, संसाधन कुर्बान करना पड़ता है, जीविका, आजीविका जो वहाँ के लोग हैं तो छोटे से पैमाने पे तो बनता नहीं है भाई, बड़े पैमाने पे बनता है, बड़ी ज़मीन का टुकड़ा लगता है। तो इससे क्या हो रहा है कि अलग अलग उपयोग और चाहने वालों को संघर्ष पैदा कर रहा है। अब देखिए, गुजरात में साबरमती बेसिन में सूखे के दौरान नगरीय क्षेत्रों में अधिक जलापूर्ति देने से पर परेशान किसान उपद्रव पर आतार उतारू हो जाता है। अब गुजरात में साबरमती इलाका है तो उसमें क्या हो रहा है कि साबरमती सूखा जब पड़ता है तो नगरीय क्षेत्रों को जलापूर्ति कराने के चक्कर में किसानों को जल जल की कमी हो रही है, जिससे किसान उपद्रव कर रहे हैं। बहुउद्देशीय परियोजनाओं के लागत और लाभ के बंटवारे को लेकर अंतर्राष्ट्रीय झगड़े आम होते जा रहे हैं। भाई, उसमें जितना लागत लग रहा है और लाभ लग रहा है, भाई हम लेंगे हम लेंगे, अंतर्राष्ट्रीय झगड़े आम होते जा रहे हैं। क्या आप जानते हैं कृष्ण गोदावरी विवाद की शुरुआत महाराष्ट्र सरकार द्वारा कोयना पर जल विद्युत परियोजना के लिए बाँध बनाकर जल की दिशा परिवर्तन कर कर्नाटक और आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा आपत्ति जताए जाने से हुई। इससे इन राज्यों में पड़ने वाले नदी के निचले हिस्सों में जल प्रवाह कम हो जाएगा और कृषि और उद्योग पर विपरीत असर पड़ेगा। अब देखिए, जैसे हमने ऊपर देखा कि भाई फ़ायदेमंद तो है, ठीक है, बाँध बना के बहुउद्देशीय परियोजना करना फ़ायदेमंद है, लेकिन उसके साथ साथ ये नुकसान भी है। एक तरफ़ फ़ायदा कर रहा है तो एक तरफ़ नुकसान कर रहा है। तो जिस तरफ़ नुकसान हो रहा है, उस क्षेत्र के लोग, उस समुदाय के लोग, उस राज्य के लोग तो फिर इसके लिए विरोध करेंगे ही ना, तो इसलिए विरोध हो रहा है। देखिए यहाँ भारत के मानचित्र पर मुख्य नदियाँ और बाँध को दिखाया गया है, डॉट करके बाँध को दिखाया गया है। देखिए, है ना, डॉट डॉट करके बाँध को दिखाया गया है। देखिए भाखड़ा नंगल, टिहरी, नरोरा, है ना, राणा प्रताप सागर राजस्थान के साइड पे आप गांधी सागर देखेंगे। फिर देखिए आप गुजरात साइड पे सरदार सरोवर, है ना, फिर इधर देखिए नागार्जुन दक्षिण साइड में, हाँ, तो इस तरह बहुत सारे बाँध और बहुउद्देशीय परियोजनाएँ हैं।
नदी परियोजनाओं पर उठी अधिकतर आपत्तियाँ उनके उद्देश्यों में विफल हो जाने पर हैं। यह एक विडंबना ही है कि जो बाढ़ बाँध बाढ़ नियंत्रण करने के लिए बनाए जाते हैं, उनके जलाशयों में तलछट जमा होने से वही बाढ़ आने के कारण बन जाते हैं। देखिए बिल्कुल अभी हमने ऊपर देखा है कि बाढ़ बाँध जो हैं वो बाढ़ को नियंत्रण करने के लिए बनाए जाते हैं, है ना, लेकिन वही बाँध जो है वो बाढ़ लाने, बाढ़ कैसे ले आते हैं। देखिए ये भी हमने ऊपर पढ़ा कि जो नदियाँ अपने साथ तल नदियाँ अपने साथ तलछट लाती हैं, उनका जमाव हो जाता है, है ना, बाँध जहाँ पे बनता है उसी के आसपास जमाव हो जाएगा, क्योंकि नदी तो फिर बह नहीं पाती उस फोर्स में, नदी के जल को रोका जाता है वहाँ पे। तो तलछट जब जमा हो जाएगा तो पीछे से तो पानी आ रहा है नदी का, तो उससे क्या होगा, वहाँ पे बाढ़ हो जाएगा, बिल्कुल बाढ़ हो जाएगा।
पानी तो आ रहा है भाई, और फिर पानी आके वहाँ पे क्या होगा, आसपास के इलाकों में फैल, पानी तो रास्ता ढूंढता है। अत्यधिक वर्षा होने की दशा में तो बड़े बाँध भी कई बार बाढ़ नियंत्रण में असफल रहते हैं। और अगर अत्यधिक वर्षा हो गई है तो बड़े बड़े बाँध भी जो हैं बाढ़ नियंत्रण नहीं कर पाते हैं। आपने पढ़ा होगा कि वर्ष 2006 में महाराष्ट्र और गुजरात में भारी वर्षा के दौरान बांधों से छोड़े गए जल की वजह से बाढ़ की स्थिति और भी विकट हो गई थी। अब देखिए, पीछे से तो जल आ रहा है, वर्षा का जल नदी में मिलके और भी न, सब जो जल आ रहा है, तो भाई उसको भी नहीं छोड़ेगा बाँध के सहारे, तो फिर पीछे बाढ़ आएगा जो जमा हो रहा है, और इधर पानी छोड़ा तो फिर पूरा और भी बाढ़ की और भी भयावह स्थिति हो गई। तो इन बाढ़ों से न केवल जान माल का नुकसान होता है, अपितु बृहद स्तर पर मृदा अपरदन भी होता है। बिल्कुल, पानी तो अपने साथ फिर मृदा के ऊपर तलछट को बहा के ले जाएगी, तो मृदा का अपरदन होगा ना, जो मृदा का उपजाऊ भाग है वो तो बह के कहीं और चला जाएगा, तो मृदा का अपरदन हुआ, मृदा भी बह के चली गई, मृदा वहाँ से दूसरी जगह चली गई भारी बहाव के साथ। बाढ़ के जलाशय पर तलछट जमा होने का अर्थ यह भी है कि यह तलछट जो कि एक प्राकृतिक उर्वरक है, बाढ़ के मैदानों तक नहीं पहुँचती, जिसके कारण भूमि निम्नीकरण की समस्याएँ बढ़ती हैं। देखिए, तलछट जमा हो जा रहा है और तलछट जो है वो प्राकृतिक उर्वरक है, क्योंकि नदी जो अपने साथ हमें अपने ऊपर ऊपर देखा था ना, खादर और बांगर मिट्टी लाती है, है ना, मृदा संसाधन में देखा था कि वो मृदा संसाधन कितना उपयोगी है, तो ये प्राकृतिक उर्वरक है और बाढ़ के मैदानों तक पहुँच नहीं पाती है, जिसके कारण भूमि निम्नीकरण की समस्याएँ बढ़ जाती हैं, है ना। यह भी माना जाता है कि बहुउद्देशीय योजनाओं के कारण भूकंप आने की संभावना भी बढ़ जाती है और अत्यधिक जल के उपयोग से जल जनित बीमारियाँ, फसलों में कीटाणु जनित बीमारियाँ और प्रदूषण फैलते हैं। ठीक है, जल का उपयोग अगर आप अत्यधिक और पूरे मतलब शोषण कर रहे हैं जल का, तो उसमें जल में जल जनित बीमारियाँ जमा जमावड़ा है जल का कहीं पे, तो उसमें भी जल जनित बीमारियाँ होंगी, फसल में कीटाणु होंगे, है ना, प्रदूषण फैलेगा, बीमारियों और प्रदूषण फैलते हैं। तो बहुत सारे रीजंस हैं। अब देखिए वर्षा जल संग्रहण क्या है, सुना होगा ना आपने, वर्षा जल संग्रहण, बूंद बूंद पानी बचाओ, वर्षा के जल को बचाओ, उसको संग्रहण करके और एक पाइप के थ्रू भूमि में डालो या फिर टैंकर में डालो। देखा है ना एडवर्टाइज कितना देता था वर्षा जल संग्रहण डी डी वन पे, नेशनल पे। और वर्षा जल संग्रहण के बारे में सुना भी होगा, बहुत सारी परियोजनाएँ चल रही हैं। तो बहुत से लोगों का मानना है कि बहुउद्देशीय परियोजनाओं के अलाभप्रद असर और उन पर उठे विवादों के चलते वर्षा जल संग्रहण तंत्र इसके सामाजिक, आर्थिक और पारिस्थितिक तौर पर व्यवहार विकल्प हो सकते हैं। क्योंकि अब देखिए, हमने भी देखा कि बहुउद्देशीय परियोजनाओं के कारण जो है विवाद भी काफ़ी हो रहा है भाई, क्योंकि इससे किसानों का नुकसान हो रहा है, आसपास के जो ना मतलब ग्रामीण है या फिर बसिंदे हैं उनको नुकसान हो रहा है बहुत बुरी तरीके से। फिर अंतर्राष्ट्रीय झगड़े भी हो रहे हैं, हमने भी ऊपर देखा ना। तो इन सब और उसके बाद बाढ़, हमने देखा भी बाढ़ किस तरह से परेशान करता है बाँध बनाने से। फिर ज़्यादा जल का हर तरह से यूज़ करने से जल भी प्रदूषित होता है, लवणीकरण लवणीकरण आ जाता है जल में। तो इन सब के के को देखते हुए वर्षा जल संग्रहण जो है वो एक सही विकल्प नज़र आता है, है ना। भाई वर्षा हमारे यहाँ होती है, उसको जल संग्रहित कर, कर सकते हैं भाई, है ना। प्राचीन भारत में उत्कृष्ट जलीय निर्माणों के साथ साथ जल संग्रहण ढांचे भी पाए जाते हैं। तो प्राचीन जो उत्खनन से प्राप्त हो रहे हैं, प्राचीन भारत के इतिहास को पलट के देखोगे तो वहाँ पे भी जल संग्रहण के कई ढांचे पाए जाते हैं। लोगों को वर्षा पद्धति और मृदा के गुणों के बारे में गहरा ज्ञान था उस समय, है ना। प्राचीन जो लोग थे उन्हें ये सब चीज़ का बहुत गहरा ज्ञान था। उन्होंने स्थानीय पारिस्थितिकीय परिस्थितियों और उनकी जल आवश्यकता अनुसार वर्षा जल, भौम जल, नदी जल और बाढ़ जल संग्रहण के अनेक तरीके विकसित कर लिए थे। तो हमारे जो पूर्वज थे, जो प्राचीन लोग थे, उन्होंने उसी समय वर्षा जल, नदी जल और बाढ़ जल संग्रहण, भौम जल, इस सब के लिए बहुत सारे तरीके विकसित कर लिए थे। पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्रों में लोगों ने गुल अथवा कुल पश्चिमी हिमालय में जैसी वाहिकाएँ बनाई थी। नदी की धारा का रास्ता बदलकर खेतों में सिंचाई के लिए बनाई हैं। ये जो गुल और कुल थे, ये नदी की धाराओं को रास्ता बदलकर खेतों में ले गए और उसके सिंचाई के लिए प्रयोग करने लगे। पश्चिमी भारत, विशेषकर राजस्थान में पीने का जल एकत्रित करने के लिए छत वर्षा जल संग्रहण, देखिए आप यहाँ चित्र भी दिया हुआ है हैंडपंप के माध्यम से पूर्णवरण, तो छत वर्षा जल संग्रहण का तरीका आम था। हम्म। पश्चिम बंगाल में बाढ़ के मैदान में लोग अपने खेतों की सिंचाई के लिए बाढ़ जल वाहिकाएँ बनाते थे। शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्रों में खेतों में वर्षा जल एकत्रित करने के लिए गड्ढे बनाए जाते हैं। देखते हैं ना कितनी जगह तालाब बनाए जाते हैं, गड्ढे बनाए जाते हैं और उसमें फिर वर्षा में जल संग्रहण हो जाता है और उससे फिर खेती होती है, ताकि मृदा को सिंचित किया जा सके और संरक्षित जल से खेती के लिए उपयोग में लाया जा सके। राजस्थान के जिले जैसलमेर में खादीन और अन्य क्षेत्र में जोहड़ इनके उदाहरण हैं, है ना। इस तरह के खादीन और जोहड़ जो है, इस तरह के गड्ढे बना बना के जल को संरक्षित किया जाता है। ये राजस्थान में आपको देखने मिलेगा, जिसे खादीन और जोहड़ बोलते हैं। राजस्थान के अर्धशुष्क और शुष्क क्षेत्रों, विशेषकर बीकानेर, फलोदी और बाड़मेर में लगभग हर घंटे में पीने का पानी संग्रहित करने के लिए भूमिगत टैंक अथवा टांका हुआ करते थे, है ना। तो वर्षा जल को संग्रहण करने के लिए भूमिगत टैंक अथवा टांका बनाया गया था। इसके आकार का एक, इसके आकार एक बड़े कमरे जितना हो सकता है। फलोदी में घर, एक घर में छः दशमलव एक मीटर गहरा, चार दशमलव दो सात मीटर लंबा और दो दशमलव चार चार मीटर चौड़ा टांका था। टांका यहाँ सुविकसित छत वर्षा जल संग्रहण तंत्र का अभिन्न हिस्सा होता है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे हैंडपंप के माध्यम से पुनर्भरण दिखा रहा है ना, छत से कैसे पाइप लगा हुआ है और वो पानी फिर भूमिगत भूमि में आया और फिर वो हैंडपंप से कैसे निकाला जा रहा है। देखिए बेकार पड़े हुए कुएं के माध्यम से पुनर्भरण, किस तरह छत से पानी नीचे आ रहा है और फिर वो उस कुएं में चला जा रहा है, है ना। वर्षा, are you a water harvester, क्या वर्षा जल संग्रहण संग्रहण करते हैं? This monsoon join us to continue the rain drop, मतलब काउंटिंग the rain drops, जो वर्षा के जल को है आइए उसको संग्रहित करते हैं। उसके लिए एक एडवर्टीज दिया, एडवर्टीजमेंट दिया गया है थ्री पॉइंट थ्री में, ठीक है। तो देखिए जिस ये जो है वर्षा जल संग्रहण तंत्र का अभिन्न हिस्सा होता है, जिसके मुख्य घर या आंगन में बनाया जाता है। वे घरों की ढलवा छतों से पाइप द्वारा जुड़े थे। देखिए अब चित्र दिखा हुआ है, छत से वर्षा का पानी नलों से होकर भूमिगत टांका तक पहुंचता था, जहां इसे एकत्रित किया जाता है, ठीक है ना। आप चित्र में देखेंगे, देखिए अ चित्र अ में देखिए हैंडपंप के द्वारा किस तरह वो टंका में आ रहा है और संग्रहित हो रहा है, फिर इसको हैंडपंप के द्वारा निकाला जाता होगा। वर्षा का पहला जल छत और नलों को साफ करने के प्रयोग में होता था, उसे संग्रहित नहीं किया जाता था। इसके बाद होने वाले वर्षा का जल संग्रहण किया, मतलब पहली बार जो वर्षा हुई तो इससे टैंकर और नल साफ किया गया और उसके बाद फिर संग्रहित किया गया। टंका में वर्षा जल अगली वर्षा ऋतु तक संग्रहित किया जा सकता है। यह इसे जल की कमी वाली ग्रीष्म ऋतु तक पीने का जल उपलब्ध करवाने वाला जल स्रोत बनता है। देखिए ग्रीष्म ऋतु में जब जल की कमी होती है राजस्थान के इलाके में, तो ये टंका से पानी निकाल के पिया जाता है, है ना। वर्षा जल अथवा पालड़ पानी जैसा कि इसे इन क्षेत्रों में पुकारा जाता है, या तो जो वर्षा से जल होती है इसको पालड़ पानी भी इन क्षेत्रों में बोला जाता है, है ना। प्राकृतिक जल का शुद्धतम रूप समझा जाता है। जो ये वर्षा जल है ये आपका प्राकृतिक जल का शुद्धतम रूप है, है ना। कुछ घरों में तो टंकों के साथ भूमिगत कमरे भी बनाए जाते हैं, क्योंकि जल का यह स्रोत इन कमरों को भी ठंडा रखता है, जिससे ग्रीष्म ऋतु में गर्मी से राहत मिलती है। देखिए कितनी हाई टेक्नोलॉजी थी कि टंकों को भूमिगत कमरे बनाए जाते टंकों के साथ, ताकि भाई गर्मी में घर ठंडा रह सके। देखिए एक रोचक तथ्य के तहत क्या बताया गया है कि मेघालय की राजधानी शिलोंग में छत वर्षा जल संग्रहण प्रचलित है। मेघालय में बहुत ज़्यादा बारिश होती है उधर।
यह रोचक इसलिए है क्योंकि चेरापूंजी और मौसिनराम, जहाँ विश्व की सबसे अधिक वर्षा होती है, शिलोंग से पचपन किलोमीटर की दूरी पर ही स्थित है और यह शहर पीने के जल की कमी की गंभीर समस्या का सामना करता है। शहर के लगभग हर घर में छत वर्षा जल संग्रहण की व्यवस्था है। घरेलू जल आवश्यकता की कुल मांग के लगभग पंद्रह पच्चीस प्रतिशत हिस्से की पूर्ति छत जल संग्रहण व्यवस्था से हो जाती है। देखिए कितना मतलब उपयोगी बात यहाँ बताया गया है और मेघालय में शिलोंग में किस तरह वर्षा जल संग्रहण करके पीने के पानी की आपूर्ति की जाती है। यह दुख की बात है कि आज पश्चिमी राजस्थान में छत वर्षा जल संग्रहण की रीति इंदिरा गांधी नहर से उपलब्ध बारहमासी पेयजल के कारण कम होती जा रही है। देखिए, फिर अब बहुउद्देशीय परियोजना पे आ जाइए। देखिए, जो वर्षा जल संग्रहण की रीति इंदिरा गांधी नहर से उपलब्ध बारहमासी पेयजल के कारण कम होती जा रही है। हालाँकि कुछ घरों में टंकों की सुविधा अभी भी है, क्योंकि उन्हें नल के पानी का स्वाद पसंद नहीं है। सौभाग्य से आज भी भारत में कई ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में जल संरक्षण और संग्रहण का यह तरीका प्रयोग में लाया जा रहा है। अभी भी आप देखोगे ग्रामीण क्षेत्रों में या राजस्थान साइड में आप जाओगे तो ये टंकों की सुविधा अभी भी है, है ना। कर्नाटक के मैसूर ज़िले में स्थित एक सुदूर गांव गंडाथूर जो है, उसमें ग्रामीण ने अपने घर में जल आवश्यकता पूर्ति छत वर्षा जल संग्रहण की व्यवस्था की हुई है। गांव के लगभग दो लगभग 200 घरों में यह व्यवस्था है और इस गांव ने वर्षा जल संपन्न गांव की ख्याति अर्जित की है। यहाँ प्रयोग किए जा रहे वर्षा जल संग्रहण ढांचों के बारे में अधिक जानकारी के लिए चित्र तीन दशमलव चार को देखें। इस गांव में हर वर्ष लगभग एक हज़ार मिलीमीटर वर्षा होती है। देखिए तीन दशमलव चार को देखिए, देखिए किस तरह से जल को संरक्षित किया जाता है, है ना। छत जल संग्रहण थार के सभी शहरों और ग्रामों में प्रचलित था। वर्षा जल जो कि घरों की ढालू छतों पर गिरता है, उसे पाइप द्वारा भूमिगत टांका के अंदर ले जाते हैं। भूमि में गोल छिद्र जो मुख्य घर व आंगन से बना होता है, ऊपर दिखाया गया चित्र दर्शाता है कि जल पड़ोसी की छत से एक लंबे पाइप द्वारा लाया जाता है। यहाँ पड़ोसी की छत का उपयोग वर्षा जल को एकत्रित करने के लिए किया गया है। जल की चित्र में एक छेद दिखाया गया है जिससे द्वारा वर्षा जल भूमिगत टांका में चला जाता है। देखिए चित्र तीन दशमलव छः में, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
ये देखिए, बाँस ड्रिप सिंचाई प्रणाली। देखिए बाँस से कैसे सिंचाई प्रणाली, कैसे बाँस में से पानी जा रहा है है ना। मेघालय में नदियों और झरनों के जल को बाँस द्वारा बने पाइप द्वारा एकत्रित करके 200 वर्ष पुरानी विधि प्रचलित है। लगभग 18 से 20 लीटर सिंचाई पानी बाँस पाइप में आ जाता है तथा उसे सैकड़ों मीटर की दूरी तक ले जाया जाता है। अंत में पानी का बहाव 20 से 80 बूंद प्रति मिनट तक घटाकर पौधों पर छोड़ दिया जाता है। देखिए कितनी प्राचीन और कितनी मतलब यूनिक टेक्नोलॉजी है, किस तरह बाँस से पानी 18 से 20 लीटर पानी ले जाया जाता है। ओहो, देखिए चित्र एक में पहाड़ी शिखरों पर सदानीरा झरनों की दिशा परिवर्तित करने के लिए बाँस के पाइपों का उपयोग किया जाता है। इन पाइपों के माध्यम से गुरुत्वाकर्षण द्वारा जल पहाड़ के नीचे स्थानों तक पहुंचाया जाता है। चित्र एक में देखिए किस तरह जल को, जल की दिशा को परिवर्तित किया गया है। तो यहाँ हर गांव में लगभग एक हज़ार मिलीमीटर वर्षा होती है और दस भराई के साथ यहाँ संग्रहण दक्षता 80 प्रतिशत है। यहाँ हर घर लगभग प्रत्येक वर्ष पचास हजार मीटर जल संग का संग्रहण और उपयोग कर सकता है। 200 घरों द्वारा हर वर्ष लगभग दस लाख लीटर जल एकत्रित किया जाता है। सोचिए कितनी बड़ी बात है वर्षा के द्वारा ऐसे क्षेत्रों में जहाँ जल की अनुपलब्धता है या फिर जल पीने योग्य नहीं है, उस तरह वर्षा जल संग्रहण करके इतने इतने लीटर पानी जमा किए जाते हैं और उपयोग में लाए जाते हैं। एक रोचक तथ्य में देखिए, तमिलनाडु का एक ऐसा राज्य जहाँ पूरे राज्य में हर घर में छत वर्षा जल संग्रहण ढांचों का बनाना आवश्यक कर दिया गया है। इन संदर्भ में दोषी व्यक्तियों पर कानूनी कार्रवाई हो सकती है। कितनी अच्छी सरकार की पहल है। इससे क्या होगा, वर्षा जल संग्रहण होगा और पानी की आपूर्ति हमेशा पूरी होगी, सभी को मिलेगी। और पीने का पानी जो अलवणीय जल है, क्योंकि ये प्रकृति का सबसे शुद्ध जल माना गया है, इसलिए ये सबको बहुत।
छात्रों, अब पार्ट थ्री, चैप्टर थ्री की क्वेश्चन आंसर्स को कर लेते हैं, जल संसाधन। तो पहला प्रश्न बहुवैकल्पिक प्रश्न है। नीचे दी गई सूचनाओं के आधार पर स्थितियों को जल की कमी से प्रभावित या जल की कमी से अप्रभावित में वर्गीकृत कीजिए। ठीक है, तो जल, एक तरफ जल की कमी कर देंगे और एक तरफ जल की कमी से प्रभावित और एक तरफ़ जल की कमी से अप्रभावित, है ना? तो इसका उत्तर होगा जल की कमी से प्रभावित क्षेत्र जो है आपका ख, क और घ है, ठीक है? और जल की कमी से अप्रभावित क्षेत्र सिर्फ़ क है, अर्थात जो जल की कमी से अप्रभावित है वो अधिक वर्षा वाले क्षेत्र हैं और जो प्रभावित है वो अधिक वर्षा से अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्र, अधिक वर्षा वाले परंतु अत्यधिक प्रदूषित जल क्षेत्र और कम वर्षा और कम जनसंख्या वाले क्षेत्र हैं, है ना? अब आइए दो पे वैकल्पिक प्रश्नों में निम्नलिखित में से कौन से प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से आ, कौन से बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के पक्ष में दिया गया तर्क नहीं है? तो इसका उत्तर होगा, प्रश्न दो का उत्तर है कि बहुउद्देशीय परियोजनाओं से बृहद स्तर पर विस्थापन होता है और आजीविका खत्म हो जाती है है ना? ग, अब प्रश्न तीन देखिए, यहाँ कुछ गलत वक्तव्य दिए गए हैं, इसमें गलती पहचान कर दोबारा लिखें। तो इसका उत्तर होगा क, शहरों की बढ़ती जनसंख्या, उनकी विशाल और सघन जनसंख्या तथा शहरी जीवन शैली से जल संसाधनों का अतिशोषण हो रहा है और इसकी कमी होती जा रही है। ख, नदियों पर बाढ़ बाँध बनाने और उनको नियंत्रित करने से उनका प्राकृतिक बहाव और तलछट बहाव अवरुद्ध हो रहा है। ग, गुजरात में साबरमती बेसिन में सूखे के दौरान शहरी क्षेत्रों में अधिक जलापूर्ति देने पर परेशान किसान उपद्रव करने पर उतारू हो गए हैं। और घ, आज राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर से उपलब्ध पेयजल के कारण छत वर्षा जल संग्रहण की रीति कम होती जा रही है। अब आइए प्रश्न दो पर देखते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग तीस शब्दों में दीजिए। व्याख्या करें कि जल किस प्रकार नवीकरण योग्य संसाधन है। तो उत्तर होगा, जल एक नवीकरण योग्य संसाधन है क्योंकि जल एक बार प्रयोग करने पर समाप्त नहीं होता, हम इसका बार बार प्रयोग कर सकते हैं, अर्थात इसकी पुनः पूर्ति संभव है। जैसे जल का प्रयोग यदि उद्योगों या घरेलू कामकाज में किया जाता है तो इससे जल दूषित हो जाता है, किंतु समाप्त नहीं होता। इस जल को साफ करके फिर से इस्तेमाल करने योग्य बनाया जा सकता है। इसमें दूसरा प्रश्न देखिए, जल दुर्लभता क्या है और उसके मुख्य कारण क्या है। तो जल के विशाल भंडार तथा नवीकरणीय गुणों के होते हुए भी यदि जल की कमी महसूस की जाए तो उसे जल दुर्लभता कहते हैं। विभिन्न क्षेत्रों में जल की कमी या दुर्लभता एक निम्नलिखित कारण उत्तरदायी हो सकते हैं। पहला, बढ़ती जनसंख्या जल अधिक जनसंख्या के घरेलू उपयोग में ही नहीं, बल्कि अधिक अनाज उगाने के लिए भी चाहिए। अतः अनाज का उत्पादन बढ़ने, बढ़ाने के लिए जल संसाधनों का अति शोषण करके सिंचित क्षेत्र को बढ़ा दिया जाता है। दूसरा, जल का असमान वितरण। भारत में बहुत से ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ सूखा पड़ता है, वर्षा बहुत कम होती है। ऐसे क्षेत्रों में भी जल दुर्लभता या जल की कमी देखी जा सकती है। तीसरा पॉइंट देखिए, निजी कुएँ या नलकूप। बहुत से किसान अपने खेतों में निजी कुएँ व नलकूप से सिंचाई करके उत्पादन बढ़ा रहे हैं, किंतु इसके कारण लगातार भूजल का स्तर नीचे गिरता जा रहा है और लोगों के लिए जल की उपलब्धता की कमी हो सकती है। औद्योगिकरण, स्वतंत्रता के बाद औद्योगिकरण के कारण भारत में अलवणीय जल संसाधनों पर दबाव बढ़ गया है। उद्योगों को ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जिसकी पूर्ति जल विद्युत से की जाती है। इस कारण भी जल की कमी का सामना करना पड़ रहा है। ठीक है, तीसरा देखिए, बहुउद्देशीय परियोजनाओं से होने वाले लाभ और हानियों की तुलना करें। नदियों पर बाँध बनाकर एक साथ कई उद्देश्यों को पूरा किया जाता है, जैसे बाढ़ नियंत्रण, सिंचाई, विद्युत उत्पादन तथा मत्स्य पालन। ऐसी योजनाओं को बहुउद्देशीय परियोजनाएँ कहा जाता है। इन परियोजनाओं से कुछ लाभ होते हैं तो कुछ हानियाँ भी होती हैं। लाभ देखिए, नदियों पर बाँध बनाकर केवल सिंचाई ही नहीं की जाती, अपितु इनको उद्देश्य विद्युत उत्पादन, घरेलू उत्पादन, मछली उत्पादन, जल उत्पादन, बाढ़ नियंत्रण, मनोरंजन, आंतरिक नौचालन का भी पालन है। इसलिए बांधों को बहुउद्देशीय परियोजनाएँ भी कहा जाता है। यहाँ एकत्रित जल के अनेक उपयोग समन्वित होते हैं। हा, हानियाँ, अब हानियाँ देखिए, नदियों पर बाँध बनाने और उनका वहाँ बहाव नियंत्रित करने से उनका प्राकृतिक बहाव अवरुद्ध हो जाता है, जिसके कारण तलछट बहाव कम हो जाता है। अत्यधिक तलछट जलाशय की तली पर जमा होता है, जिससे नदी का तल अधिक चट्टानी हो जाता है। नदी जलीय जीव आवासों में भोजन की कमी हो जाती है, है ना। बाँध नदियों को टुकड़ों में बांट देते हैं, जिससे जलीय जीवों का नदियों में स्थानांतरण अवरुद्ध हो जाता है। बाढ़ के मैदान में बने जलाशयों से वहाँ मौजूद वनस्पति और मिट्टियाँ जल में डूब जाती हैं। इस परियोजनाओं के कारण स्थानीय लोगों को अपनी ज़मीन, आजीविका और संसाधन से लगाव और नियंत्रण आदि को कुर्बान करना पड़ता है। ठीक है, इसी के साथ प्रश्न दो खत्म होता है। प्रश्न तीन की तरफ़ बढ़ते हैं।
निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग 120 शब्दों में दीजिए। पहला प्रश्न है, राजस्थान के अर्धशुष्क क्षेत्रों में वर्षा जल संग्रहण किस प्रकार किया जाता है? व्याख्या कीजिए। उत्तर देखिए है, राजस्थान के अर्ध शुष्क और शुष्क क्षेत्रों में विशेषकर बीकानेर, फलौदी और बाड़मेर में पीने का जल एकत्र करने के लिए छत वर्षा जल संग्रहण का तरीका आमतौर पर अपनाया जाता है। इस तकनीक में हर घर में पीने का पानी संग्रहित करने के लिए भूमिगत टैंक अथवा टांका हुआ करते हैं। इनका आकार एक बड़े कमरे जितना हो सकता है। इनके मुख्य घर या आँगन में बनाया जाता है। मुख्य द्वार जो होता है आँगन में बनाया जाता है। ये छतों की ढलवा छतों से पाइप द्वारा जुड़े होते हैं। छत से वर्षा का पानी इन नलों से होकर भूमिगत टांका तक पहुँचता था, जहाँ इसे एकत्रित किया जाता है। वर्षा का पहला जल छत और नलों को साफ करने में प्रयोग होता था और उसे संग्रहित नहीं किया जा सकता था। इसके बाद होने वाली वर्षा का जल संग्रहण किया जाता है। टांका में जल अगली वर्षा ऋतु तक संग्रहित किया जा सकता है। यह इसे जल की कमी वाली ग्रीष्म ऋतु तक पीने का जल उपलब्ध करवाने का स्रोत बनाता है। वर्षा जल को प्राकृतिक जल का शुद्धतम रूप माना जाता है। कुछ घरों में टंकों के साथ साथ भूमिगत कपड़े, कमरे कमरे भी बनाए जाते हैं, क्योंकि जल का यह स्रोत इन कमरों को भी ठंडा रखता है, जिससे ग्रीष्म ऋतु में गर्मी से राहत मिलती है। आज राजस्थान में छत वर्षा जल संग्रहण की रीति इंदिरा गांधी नहर के उपलब्ध बारहमासी पेयजल के कारण कम होती जा रही है। हालाँकि कुछ घरों में टंकों की सुविधा अभी भी है, क्योंकि उन्हें नल के पानी का स्वाद पसंद नहीं है। अब प्रश्न तीन के दूसरे प्रश्न पे आइए। परंपरागत वर्षा जल संग्रहण की पद्धतियों में आधुनिक काल में काल में अपनाकर जल संरक्षण एवं भंडारण किस प्रकार किया जा रहा है? देखिए, प्राचीन भारत में उत्कृष्ट जलीय निर्माणों के साथ साथ जल संग्रहण ढांचे भी पाए जाते थे। लोगों को वर्षा पद्धति और मृदा के गुणों के बारे में गहरा ज्ञान था। उन्हें स्थानीय परिस्थितिकीय परिस्थितियों और अपनी जल आवश्यकता अनुसार वर्षा जल, भौम जल, नदी जल और बाढ़ संग्रहण के अनेक तरीके विकसित कर लिए थे। आधुनिक काल में भी भारत के कई राज्यों में इन परंपरागत विधियों को अपनाकर जल संरक्षण किया जा रहा है। जैसे राजस्थान के बहुत से घरों में छत वर्षा जल संग्रहण के लिए भूमिगत टांकों का निर्माण किया जाता है।
इसमें वर्षा के जल को संग्रहित करके उपयोग में लाया जाता है। इसी प्रकार कर्नाटक के मैसूर ज़िले में स्थित एक गाँव में ग्रामीणों ने अपने घरों में जल आवश्यकता की पूर्ति छत वर्षा जल संग्रहण की व्यवस्था से की हुई है। मेघालय में नदियों व झरनों के जल को बाँस द्वारा बने पाइप द्वारा एकत्रित करने की 200 वर्ष पुरानी विधि विधि प्रचलित है। शुष्क और अर्धशुष्क क्षेत्रों में खेतों में वर्षा जल एकत्रित करने के लिए गड्ढे बनाए जाते थे ताकि मृदा को सिंचित किया जा सके। राजस्थान के जैसलमेर ज़िले में खदीन और अन्य क्षेत्रों में जौहड़ इनके उदाहरण हैं। पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्रों में लोगों ने गुल अथवा कुल जैसी वाहिकाएँ नदी की धारा का रास्ता बनाकर बदलकर खेतों में सिंचाई के लिए लगाई है। पश्चिम बंगाल में बाढ़ के लोग के मैदान में लोग अपने खेतों की सिंचाई के लिए बाढ़ जल वाहिकाएँ बनाते थे। यही तरीका आधुनिक समय में भी अपनाया जाता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि देश के विभिन्न क्षेत्रों में आधुनिक काल में भी परंपरागत वर्षा जल संग्रहण की पद्धतियों को अपनाकर जल संरक्षण एवं भंडारण किया जा रहा है। इसी के साथ छात्रों, धन्यवाद।